हेलो एवरीवन, स्वागत है आप लोगों का मेरी यूट्यूब चैनल LWD Job में। 2.11 लाख से अधिक पदों पर भर्ती के लिए रिक्तियों की सूची संबंधी आयोगों को भेजी गई है। इसमें सबसे अधिक नियुक्ति जो है स्कूली शिक्षकों की होने वाली है। एक लाख उनतालीस हजार नई परमानेंट शिक्षक भर्ती इसमें वन टू फाइव की टीचर्स के लिए, सिक्स टू एट के टीचर्स के लिए और नाइन टू ट्वेल्थ के टीचर्स बनने के लिए वैकेंसी निकलेगी। सभी राज्यों को इसमें मौका दिया जाएगा। जो भी कैंडिडेट GOVERNMENT जॉब की तैयारी कर रहे हैं तो बिल्कुल चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। आने वाले जो भी वीडियोस होते हैं वो आप लोगों को समय पर सूचना मिल सकेगी यूट्यूब की तरफ से। सरकारी नौकरी जो है जैसे ही वैकेंसी के नोटिफिकेशन आते हैं आप लोगों को बिल्कुल मेरे चैनल पर अपडेट मिलती रहती है। तो अभी जो है सभी विभागों के लिए जो है 2.11 लाख पदों पर भर्ती की प्रक्रिया जो है वो बिल्कुल 2025 में आप लोगों को दिखेगी। इसमें शिक्षा विभाग में ही जो है एक लाख उनतालीस हज़ार नई शिक्षक भर्ती है। किस राज्य की वैकेंसी है, अभी सभी राज्यों के कैंडिडेट को इसमें मौका मिल रहा है। तो बिल्कुल जो भी कैंडिडेट GOVERNMENT जॉब की तैयारी कर रहे हैं, नज़र लगाए हुए हैं तैयार, तो तैयारी जो है वो जोर शोरों से करना स्टार्ट कर दें। तो ये इतनी बड़ी संख्या में जो शिक्षा विभाग में भर्ती आ रही है ये किस राज्य की है, यहाँ हम बात कर रहे हैं BPSC की तरफ से, bihar पब्लिक सर्विस कमीशन की तरफ से जो है वैकेंसी, जिसमें उत्तर प्रदेश के, राजस्थान के, bihar के, झारखंड के जो कैंडिडेट हैं बिल्कुल यहाँ की वैकेंसी जैसे ही निकलती है फॉर्म अप्लाई करते हैं। तो जो भी कैंडिडेट GOVERNMENT जॉब की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि आप देखते हैं सिलेबस तो लगभग जो है समान ही रहता है शिक्षा विभाग के अंतर्गत। यहाँ पर विधानसभा चुनाव के पहले कुछ कुल जो है पाँच लाख पदों पर होगी बहाली। 2.11 लाख पदों पर जो भर्ती जल्द होगी, किस विभाग में कितनी भर्ती होनी है तो ये आपको नज़र आ रहा है, जिसमें केवल और केवल शिक्षा विभाग के अंतर्गत सबसे अधिक भर्ती होने वाली है। तो अभी तैयारी जो है, जो भी GOVERNMENT जॉब की तैयारी कर रहे हैं कैंडिडेट्स टीचर बनने के लिए, तो बिल्कुल तैयारी जो है ज़ोरों शोरों से करना स्टार्ट कर दें। आने वाला जो 2025 है तो इसमें आप लोगों का सिलेक्शन हो सकता है। किसी भी राज्य की वैकेंसी निकलती है जहां आप आवेदन कर सकते हैं तो बिल्कुल आप लोगों को आवेदन करना चाहिए। जितना जल्द हो सके अगर जॉब मिल जाती है तो काफ़ी अच्छा रहता है। एजुकेशन सेक्टर में यहाँ एक लाख अड़तीस हज़ार आठ सौ तैंतीस पदों पर वैकेंसी है। बाकी और भी विभाग हैं, हम केवल शिक्षा विभाग की ही बात करेंगे। राज्य में जल्द ही सरकारी नौकरियों का बड़ा पिटारा खुलने वाला है। सामान्य प्रशासन विभाग ने रोस्टर क्लियर करते हुए विभिन्न संवर्गों में 2.11 लाख से अधिक पदों पर भर्ती के लिए रिक्तियों की सूची संबंधी आयोग को भेज दी है। इसमें सबसे अधिक नियुक्ति स्कूली शिक्षकों की होने वाली है। अब चरणवार इन पदों पर नियुक्ति के लिए विज्ञापन जारी किए जाएंगे। इसके साथ ही 2.80 लाख और पदों पर नियुक्ति के लिए अधियाचना की प्रक्रिया भी जारी है। तो कुल मिलाकर पाँच लाख पदों पर बहाली की प्रक्रिया अगले साल bihar विधानसभा चुनाव के पहले पूरी कर ली जाएगी। तो सिलेक्शन भी हुए हैं। अभी जो है यहाँ पर bihar राज्य का टेट या फिर ctet जिनका क्लियर है वो भी आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि लास्ट में आपने देखा था BPSC की जो वैकेंसी आई थी तो इसमें ctet वालों को जो है यहाँ पर आवेदन करने के लिए एलिजिबल कर दिया था, ठीक है। तो जिन कैंडिडेट के ctet क्लियर है या bihar टेट क्लियर है तो वो बिल्कुल जो है इसमें आवेदन कर सकेंगे, क्योंकि इतनी बड़ी संख्या में जो है वैकेंसी बहुत कम जो है देखने को मिल रही है। उत्तर प्रदेश में जो है वैकेंसी काफ़ी समय से नहीं आई है, तो जो भी कैंडिडेट तैयारी कर रहे हैं मेरी तरफ से उन लोगों के लिए एक सजेशन है कि एनसीईआरटी की सिक्स टू ट्वेल्व तक की जो बुक्स हैं वो आप लोगों को पढ़नी है यदि आप सिलेक्शन लेना चाहते हैं, क्योंकि आने वाले जितनी भी वैकेंसी है स्पेशली टीचिंग लाइन की, तो वहाँ पर आप लोग जिन बुक्स को पढ़ाएंगे स्कूल्स में उन बुक्स के ऊपर आपकी अच्छी कमांड होनी चाहिए, उससे संबंधित जो भी प्रश्न पूछे जाते हैं वो आपको आने चाहिए। तो सिक्स से लेकर ट्वेल्थ तक की बुक जो है वो आप लोग बिल्कुल अच्छे से कवर कर लें, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है एक या दो महीने में सिलेबस कंप्लीट नहीं हो सकता है। आप सभी जानते हैं सिलेबस बहुत ज़्यादा बड़ा होता है, तो अभी से ही तैयारी स्टार्ट करें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.